Hello friends, cook with Manisha में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ व्रत के लिए स्पेशल साबुदाना वड़े। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। तो ये sabudana vada बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं मूंगफली। इन्हें मैंने ऐसे भून कर लिया है। अब हम इन पीनट्स को ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमने peanut ग्राइंड कर लिए हैं, इसको साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर लिए हैं मैंने उबले हुए आलू। ये 5 मीडियम साइज़ के आलू हैं जो मैंने ऐसे छिलके निकाल कर कट कर लिए हैं। अब ये मैंने साबूदाना जो रात भर अच्छे से भीग चुका है वो लिया है। अब ली है मैंने 7 से 8 हरी मिर्च, इसको हम बारीक कर लेंगे। तो चलिए अब sabudana vada बनाने की तैयारी करते हैं। अब इस साबूदाना में डाल देंगे उबला हुआ आलू। ऐसे उसको हाथों से तोड़कर डालेंगे। आप उसको घिस कर भी डाल सकते हैं। मैंने ऐसा हाथ से ही डाला है क्योंकि आलू का जो टेस्ट है वो खाते वक्त अच्छा लगता है। इसको मिक्स कर देंगे अच्छे तरीके से। अब इसमें ऐड कर देंगे ग्राइंड किया हुआ peanut. इसको भी अच्छे से साबूदाना के साथ और आलू के साथ मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे ये हरी मिर्च जिसको हमने ऐसे बारीक किया है। स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। अब हम vada बना लेते हैं। ये देखिए, ऐसा बनाना है हमें vada. ज़्यादा पतला भी नहीं है और ना ज़्यादा बड़ा भी। अब एक एक करके सारे वड़े हम तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे साबुदाना वड़े बनकर तैयार है। ये देखिए, ऐसे सभी एक जैसे बनाने हैं। अब इसको हम डीप फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे हमारे साबुदाना वड़े। ऐसे पहले एक ही डालेंगे ताकि आपको अंदाज़ा आ जाए कि तेल कितना गर्म हो चुका है। अब हम बाकी के वड़े भी इसमें फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, ऐसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर देंगे इसे। इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। ये हमारे व्रत स्पेशल sabudana vada बनकर तैयार है। आप इसे दही के साथ या फिर नारियल की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। तो ये हमारे गर्मा गर्म टेस्टी ऐसे साबुदाना वड़े बनकर एकदम तैयार है।